Chandan classes Prayagraj में आप सबका स्वागत है। बहुत दिन बाद अपनी क्लासेस में फिर से स्टार्ट करने वाला हूँ, लेकिन अब निरंतर क्लास आपको मिलती रहेंगी। देखिए, आज हम सुपर टेट के सिलेबस के अनुसार अर्थशास्त्र का टॉपिक लिए हैं, जिसमें आपको दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में उसकी चुनौतियाँ, ठीक है। अब इसके अंतर्गत हमारा क्या है, देखिए परिचय है, आर्थिक समृद्धि एवं विकास है, फिर राष्ट्रीय आय है, फिर आर्थिक नियोजन, गरीबी, बेरोजगारी, मुद्रा एवं बैंकिंग, राजकोषीय नीति, और राजकोषीय नीति के अंतर्गत हम लोग बजट पढ़ेंगे, ये भी एक अच्छा मतलब बढ़िया टॉपिक है। घाटा और कर, इन सबको भी अच्छे से अध्ययन करेंगे। अब देखते हैं कृषि और उद्योग, ये हमारा सिलेबस है, इसके अकॉर्डिंग हम लोग को सुपर टेट में तैयारी करना है। तो देखते हैं आज के क्लास में कैसे है। देखिए अर्थशास्त्र, यहाँ से हम अपना सिलेबस शुरू होता है। आप देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए, अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान की एक शाखा है। देखिए, सामाजिक विज्ञान यानी कि सोशल साइंस, सोशल साइंस में एक ग्रुप चलता है जिसमें से चार सब्जेक्ट आते हैं। जो चार सब्जेक्ट आते हैं उसी में से एक सब्जेक्ट है अर्थशास्त्र, ठीक है। बाकी तीन क्या है, भूगोल है आपका, इतिहास है आपका, नागरिक शास्त्र है, चौथा अर्थशास्त्र है। वही ये कह रहा है कि अर्थशास्त्र जो है सामाजिक विज्ञान की एक शाखा है, जिसके अंतर्गत मानव की आर्थिक क्रियाओं, आर्थिक क्रियाओं या आर्थिक क्रियाकलापों का अध्ययन करता है। अब आर्थिक क्रियाएं क्या-क्या होती हैं, उत्पादन होता है, उपभोग होता है, उसके बाद जो है निवेश होता है, विनिमय होता है, वितरण होता है। ये सब आर्थिक क्रियाएं होती हैं का अध्ययन किया जाता है। इकोनॉमिया शब्द से अर्थशास्त्र की उत्पत्ति हुई है, ठीक है ना, और जिसे अरस्तु ने दिया है, ठीक, और जिसका अर्थ होता है, अर्थशास्त्र का मतलब इकोनॉमी शब्द का अर्थ होता है घरेलू प्रबंध, ठीक है, घरेलू प्रबंध होता है। और अर्थशास्त्र में ये उस अर्थशास्त्र की बात हो रही है जो प्राचीन काल में लिखा गया है। अर्थशास्त्र में 180 प्रकरण हैं, 15 भाग हैं, 6000 श्लोक हैं, ठीक है। भारत में अर्थशास्त्र नाम की एक पुस्तक भी है जिसका संबंध राजनीति से है। देखिए, जो प्राचीन काल में अर्थशास्त्र पुस्तक लिखी गई थी चाणक्य के द्वारा, वो पूरीतः पूर्णतः जो है राजनीति से संबंध था कि राजनीतिक पहलुओं के बारे में उसमें उल्लेख किया गया था, लेकिन उस पुस्तक का नाम अर्थशास्त्र था, तो हमें इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, जिसके लेखक चाणक्य थे। यह पुस्तक चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में लिखा गया था, जो 322 ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व के बीच में लिखा गया था। यह <coughs> सॉरी यह पुस्तक मतलब जो अर्थशास्त्र थे प्राचीन काल में लिखा गया था, उसकी जो लैंग्वेज थी संस्कृत ही थी। अब हम वर्तमान अर्थशास्त्र की बात करते हैं जो इसे हम लोग पढ़ने वाले थे, जिसका हम लोग को सदुपयोग करना है। देखिए, इसमें देखते हैं कि पहले थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसके बारे में डिटेल चर्चा करते हैं। इस, इस स्कॉटलैंड देश में एक अर्थशास्त्री रहता था जिसका नाम था एडम स्मिथ। ठीक, सत्रह सौ छिहत्तर में, सत्रह सौ छिहत्तर में इनकी एक पुस्तक, इनकी एक पुस्तक प्रकाशित हुई जिसका नाम था वेल्थ ऑफ नेशन। ठीक है, जिनका नाम था वेल्थ ऑफ नेशन था। इस पुस्तक से अर्थशास्त्र का उद्भव माना जाता है। ठीक है, वेल्थ ऑफ नेशनल जो पुस्तक था, इस पुस्तक से अर्थशास्त्र का उद्भव माना जाता है या जन्म माना जाता है, किसी से अर्थशास्त्र का जन्म हुआ है। यही कारण है कि एडम स्मिथ, एडम स्मिथ जो है अर्थशास्त्र के पिता कहे जाते हैं। इसके अनुसार अर्थशास्त्र धन का विज्ञान भी है। इस पुस्तक में इनका एक बहुत बहुत प्रसिद्ध सिद्धांत है जिसे अहस्तक्षेप का सिद्धांत। देखिए, इस पुस्तक में दो सिद्धांत दिया गया था, एक होता है हस्तक्षेप का सिद्धांत, एक होता है अदृश्य हाथ, इनविजिबल हैंड। लेकिन हम लोग सुपर टेट लेवल में पढ़ रहे हैं तो वो चीज़ें थोड़ा सा ब्रॉड हो जाएगी, इसलिए इसमें केवल हस्तक्षेप के सिद्धांत की ही चर्चा की गई है, जिसे लेसेस फेयर कहते हैं। इसका अर्थ होता है कि जो राज्य सरकार होती है, अर्थव्यवस्था में जो आर्थिक कारकें होती हैं उस पर जो है उसका कोई हस्तक्षेप ना हो, मतलब स्वतंत्र रूप से अपना काम करती रहे वो। ठीक, उन्नीस सौ उनतीस में विश्व में सबसे बड़ी मंदी आई जिसे तीसरा की मंदी कहा जाता है। ठीक, इसका प्रभाव लगभग तिरालीस से चौवालीस माह तक रहा। इसे दूर करने के जो उपाय दिए थे उसे जॉन मेनार्ड किंग कीन्स ने दिया था। जॉन मेनार्ड कीन्स ने दिया था, जिनका जे एम कीन्स इनका शॉर्ट फॉर्म नाम है। और जब इन्होंने ये सीधा बताया इसको दूर करने के उपाय, इसी दौरान लोगों ने कहा कि इतने अच्छे उपाय बताए हैं कि ताकि लोग इस मंदी से सबको बाहर निकाला जाए, निकाला, निकाल पाए हैं सब लोग। तो उन्होंने उनको आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक या आधुनिक अर्थशास्त्र का पिता के तौर पर उन्हें नामित किया। और कीन्स की जो एक बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है द जनरल थियरी, जिनकी एक पुस्तक है ये इनकी एक पुस्तक है, the general theory of employment interest and money, इनकी एक पुस्तक ये है। ठीक है, देखिए हमने आपसे कहा कि इस बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे। देखिए जो एडम स्मिथ हैं, इन्होंने अर्थशास्त्र को परिभाषित किया कि अर्थशास्त्र जो है धन का विज्ञान है। इसका मतलब अर्थशास्त्र जो है धन के बारे में अध्ययन करेगा, और धन किसके पास रहेगा, जो पूंजीवादी होंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि एडम स्मिथ पूंजीवाद या पूंजीवादी सिद्धांत के समर्थक थे। या आप कह सकते हैं जो वेल्थ ऑफ नेशन की पुस्तक है ये पूंजीवाद के जन्मदाता ही माने जाते हैं। जैसा अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे पूंजीवादी क्या है, समाजवादी क्या है, मिश्रितवादी क्या है, ठीक है ना। एडम स्मिथ के बारे में इस चीज़ के लिए बहुत अच्छे से चर्चा करेंगे। अब अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था की धारणाओं तथा सिद्धांत का व्यवहारिक रूप ही अर्थव्यवस्था कहलाती है। एडम स्मिथ ने, एडम स्मिथ ने अर्थव्यवस्था को परिभाषित करने के लिए दो शब्दों का प्रयोग किया था। ये दो शब्द कौन-कौन से हैं? ये दो शब्द हैं, देखिए, एक है वस्तु, एक है सेवा। इन दोनों शब्दों का इन्होंने प्रयोग किया था। इन्होंने दो शब्दों का प्रयोग किया था। वस्तु तथा सेवा के उत्पादन के लिए उत्पादन के साधनों, साहस, भूमि, श्रम, उत्पादन, सॉरी, पूंजी एवं संगठन। साहस, भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन, इनका होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कोई चीज़ उत्पादन कर रहे हैं, अगर ये चीज़ें हैं आपके पास, आपके पास साहस है, आपके पास भूमि है, आपके पास श्रम है, आपके पास पूंजी है, और आप उन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से संगठित करते हैं तो आपका उत्पादन अच्छे तरीके से होगा। वही चीज़ की बात हो रही है कि सहयोग की प्रणाली को अर्थव्यवस्था कहा जाता है। अर्थव्यवस्था में ही उत्पादन की बात की जाती है, वितरण की बात की जाती है। ठीक, यह अपने आप में एक अधूरा शब्द है। बिल्कुल सही है कि अर्थव्यवस्था में ठीक है उत्पादन हो गया, उपभोग गया, सब चीज़ हो रही है, लेकिन कहाँ हो रहा है, किस देश में हो रहा है ना, किस राज्य में हो रहा है, किस गांव में हो रहा है, किस जिले में हो रहा है। जब तक किसी भी अर्थव्यवस्था के सामने, ठीक, जब तक किसी भी अर्थव्यवस्था के सामने उस जगह का नाम न लिखा जाए तब तक वो शब्द अधूरा है। जैसे कि भारत की अर्थव्यवस्था, इलाहाबाद की अर्थव्यवस्था, और किसी गांव की अर्थव्यवस्था हो गई, चीन की अर्थव्यवस्था हो गई, मतलब सबकी अपनी अपनी अर्थव्यवस्थाएं होती है। एक एक घर की अर्थव्यवस्था होती है। कभी कभी महंगाई ज़्यादा बढ़ जाती है तो घर की अर्थव्यवस्था बेकार हो जाती है। कहते हैं जो हमने डिसाइड करके रखा था, महीने भर का बनाया था, वो गड़बड़ हो गया पूरा। तो हर जगह की अर्थव्यवस्था होती है। ऐसा नहीं है कि हाँ हम लोग पढ़ते हैं तो एक भारत के, अपने पूरे भारत का अर्थव्यवस्था को पढ़ते हैं, ठीक, लेकिन आप समझने के लिए अपने घर की अर्थव्यवस्था उठा सकते हैं।
जैसे कि लिखा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था, देखिए उदाहरण के तौर पर लिखा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था लिखा गया है, ये देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था लिखा गया है, ठीक है। देखिए अब भारतीय अर्थव्यवस्था को कई प्रकार से समझने के प्रयास किया जाएगा यहाँ पे। जैसे कि मैं आपसे कहे हैं पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रितवादी। तो भारत के परिप्रेक्ष्य में पढ़ रहे हैं तो भारत का जो चीज़ है उसी चीज़ को पढ़ेंगे। जैसे इसमें दिया गया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था नियंत्रण के आधार पर देखा जाएगा तो भारत एक मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था है। अब मिश्रितवादी बनता कैसे है? सार्वजनिक क्षेत्र से और निजी क्षेत्र से, ठीक ना। इनके साथ अस्तित्व से निर्माण होता है किसका? पूंजीवादी का निर्माण होता है। विकास के आधार पर देखा जाए, विकास के आधार पर तो, तो विकासशील है, ठीक। और वैश्विक संबंध के आधार पर देखा जाए तो यह खुली अर्थव्यवस्था है। विश्व बैंक के आधार पर अगर देखा जाए तो यह निम्न माध्यम आय वर्ग अर्थव्यवस्था है। पीपीपी मॉडल के आधार पर देखा जाए तो भारत तीसरे स्थान पे है, पहले स्थान पे है चाइना, सॉरी पहले स्थान पे है यूएसए, पहले स्थान पे है यूएसए, दूसरे स्थान पे है आपका चाइना, तीसरे स्थान पे है आपका भारत, ठीक है। और देखिए, और वर्तमान में जीडीपी के अनुसार देखा जाए तो भारत छठे स्थान पे है। और भविष्य में जो आंकड़ा लगाया गया है 2030 में जीडीपी के अनुसार भारत आ जाएगा तीसरे नंबर पे, जैसा कि इस जगह उल्लेख किया गया है। देखिए, ठीक है। अब देखते हैं, जैसा कि हम आपसे कहे हैं कि आप पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के बारे में बहुत अच्छे तरीके विस्तृत चर्चा करेंगे एकदम बढ़िया से, ताकि इस चीज़ों को कभी भूले ना। देखिए, अगर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था समझ ले रहे हैं, समाजवादी समझ ले रहे हैं, उनका सह अस्तित्व यानी कि दोनों का मिला जुला रूप ही मिश्रितवादी है। लेकिन इसमें कुछ कंडीशन है जो एक दूसरे से अलग करती हैं, उसको देखिएगा अच्छे तरीके से। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, इस अर्थव्यवस्था का उदय कैपिटलिज्म, ठीक है, जो कैपिटल होता है, कैपिटलिज्म जो होता है, जो पूंजीवाद से होता है, ठीक। जिन लोगों ने इस सिद्धांत को माना उन्हें पूंजीवादी, जिन लोगों ने इस सिद्धांत को माना है उन्हें क्या कहते हैं? पूंजीवादी कहा जाता है, ठीक, कहा जाने लगा। और इस सिद्धांत के जन्मदाता एडम स्मिथ को माना जाता है, ठीक है, एडम स्मिथ को माना जाता है। जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है ऊपर कि इनकी पुस्तक का नाम क्या है? वेल्थ ऑफ नेशन है, ठीक। इनकी पुस्तक का नाम क्या है? वेल्थ ऑफ नेशन है।
और एडम स्मिथ ने अर्थव्यवस्था में दो प्रकार के सिद्धांत दिए हैं। मैंने आपसे बताया था कि इन्होंने दो प्रकार के सिद्धांत दिए हैं, ठीक है ना। इन्होंने दो प्रकार के सिद्धांत दिए हैं। पहला कौन है? लैसेस फेयर है और दूसरा अदृश्य हाथ है। Laissez faire individual hand, individual hand जो है, इन दोनों में देखिए अंतर क्या पाया जाता है। लैसेस फेयर क्या होता है कि आर्थिक जो फैसले लेने होते हैं कम से कम सरकारी हस्तक्षेप होता है। पूंजीवाद का मतलब ही होता है कि सरकार का ना के बराबर हाथ होता है, उसमें जो निजी स्वामित्व होता है, जो एक जो प्राइवेट सेक्टर वाले जो होते हैं उनका पूर्णतः अधिकार होता है, या कह सकते हैं उन्हीं के उत्तराधिकारी होते हैं सब, उसमें सरकार का रोल कुछ नहीं होता। और दूसरा होता है लेसेस फेयर, सॉरी दूसरा है अदृश्य हाथ, इनविजिबल हैंड। इसमें बाजार मूल्य, बाजार मूल्य संयंत्र जहाँ पर बाजारी बल, बाजारी बल क्या होता है? जहाँ पे मांग और पूर्ति हो, ठीक, उसे बाजारी बल कहते हैं। बाजारी बल मिलकर किसी वस्तु का मूल्य निर्धारण करे। देखिए बाजार मूल्य संयंत्र, बाजार मूल्य संयंत्र जहाँ पर बाजारी बल मिलकर किसी वस्तु का मूल्य निर्धारित करते हैं उसे अदृश्य हाथ कहते हैं, ठीक है ना। देखिए कहते हैं मांग और पूर्ति के द्वारा ही मूल्य का निर्धारण होता है, लेकिन आप उसमें देख थोड़ी सकते हैं कि हाँ कौन निर्धारित कर रहा है। आप मांग करते हैं और वो जो है उस चीज़ के लिए पूर्ति करते हैं, आप मांग करेंगे तो कोई देगा। इन सबको देख कर ही तो एक डिसाइड किया जाता है कि इसका मूल्य क्या होना चाहिए, वही होता है अदृश्य हाथ, ठीक है। अब देखिए, अब पूंजीवादी पे और थोड़ा सा विस्तृत चर्चा करेंगे। अभी तक था तो पूंजीवादी के समर्थक थे एडम स्मिथ, इनके पुस्तक से पूंजीवाद का जन्म हुआ है, ठीक। अब देखते हैं पूंजीवाद है क्या। पूंजीवा पूंजीवादी आर्थिक प्रणाली का आधार क्या है? संपत्ति साधन, संपत्ति और साधनों का निजी स्वामित्व होता है। जो पूंजीवादी होते हैं उसमें क्या होता है, जो संपत्ति होती है, जो साधन होता है, उनका निजी स्वामित्व होता है, सरकार का कोई हाथ नहीं होता है। अगर हमारा है कोई चीज़ तो हमारा ही रहेगा, किसी और को उस पर अधिकार नहीं है। आर्थिक स्वतंत्रता अर्थात अर्थ उपार्जन हेतु किसी को अर्थ उपार्जन हेतु व्यक्ति को किसी भी व्यवसाय को चुनने की स्वतंत्रता होती है। जो पूंजीवाद सिस्टम, जो पूंजीवादी जो सिस्टम है, इसमें आप कोई भी व्यवसाय चुन लीजिए, आपको जो इच्छा है वो करिए, आपका कोई बाउंडेशन नहीं है, पूर्णतः स्वतंत्रता है आपको। इसमें प्रतियोगिता भी होती है भाई। जब ये आप किसी भी सेक्टर में जाएंगे, इस पर किसी का कोई नियंत्रण नहीं है। अगर आप आपका ही कोई भाई कोई उद्योग शुरू किया है, लकड़ी का उद्योग या फर्नीचर का उद्योग, आप भी जाकर साथ में लकड़ी और फर्नीचर का उद्योग शुरू कर लेंगे, दोनों में कंपटीशन तो हो ही जाएगा। वही कहा रहा है इसमें कि प्रतियोगिता अर्थात साधनों के स्वामी के द्वारा विभिन्न प्रयोग में, विभिन्न प्रयोगों में साधनों का उपयोग, जो साधनों का उपयोग करना है, मांग एवं पूर्ति की शक्तियों द्वारा निश्चित किया जाता है। अब देखते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का जो विशेषता है वो क्या क्या है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का जो विशेषता है, उसका लक्ष्य क्या है, इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझेंगे। संपत्ति पर निजी स्वामित्व होता है, जैसा कि आप पहले देख चुके हैं। उत्तराधिकारी का अधिकार होता है, मतलब अगर आपका, सॉरी, आपके पिताजी किसी व्यवसाय को शुरू किए हैं, बहुत अच्छे मुकाम पे पहुँच गया है, तो ऐसा नहीं है कि उसमें जो कर्मचारी हैं, उसमें जो सीनियर कर्मचारी है उसके बाद आपके पिताजी के बाद वो अधिकारी हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपके पिताजी हैं तो आप उनके उत्तराधिकारी हैं, आपको ही जो है वहाँ पर नियुक्त किया जाएगा। ये होता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, उत्तराधिकारी का अधिकार होता है। और तीसरे नंबर पे है आर्थिक क्रिया, उत्पादन, उपभोग एवं व्यवसाय की चुनाव की स्वतंत्रता होता है। मतलब जो आपको करना है आप उसमें चुनाव करने की स्वतंत्रता होती है, आपको कोई बाध्य नहीं है, आप अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। ठीक है। अब है व्यक्ति अथवा निजी लाभ की प्रधानता होता है। व्यक्तिगत अथवा निजी लाभ की प्रधानता होती है। व्यक्तिगत लाभ, व्यक्तिगत मतलब स्वयं का लाभ, वही है निजी लाभ, अलग नहीं है कुछ। प्रतियोगिता की उपस्थिति होती है, आप जानते हैं प्राइवेट सेक्टर में प्रतियोगिता होती रहती है, आजकल देखिए ना कंपनियों में। उपभोक्ता की संप्रभुता होती है। उपभोक्ता की संप्रभुता, देखिए संप्रभुता एक ऐसा शब्द है जो ये बात का सूचक है कि आप आंतरिक निर्णय और बाह्य निर्णय लेने में आपकी स्वतंत्रता है, वो होती है संप्रभुता। उपभोक्ता जो होता है अपने कंपनी के बारे में आंतरिक नीतियाँ और बाह्य नीतियाँ जो लागू करेगा, जो आदेश जारी करेगा, उन सब में वो स्वतंत्र है, वही है संप्रभुता। किसी और का इस पे दबाव नहीं रहेगा। मूल्य तंत्र, प्राइस मैकेनिज्म, ठीक है ना, इससे मूल्य तंत्र पाया जाता है, प्राइस मैकेनिज्म होता है जिसमें वो स्वयं को निर्धारित करता है प्राइस वगैरह। हस्तक्षेप रहित स्वचालित आर्थिक क्रिया है, जैसा कि देखें कि प्राइवेट सेक्टर में वो होता है कि स्वचालित आर्थिक क्रिया होती है, उत्पादन होता रहता है, किसी का स्वामित्व होता है जिसके आधार पे आर्थिक क्रिया चलती रहती है उस जगह की।
साहसी का महत्वपूर्ण स्थान होता है। देखिए, प्राइवेट जो सेक्टर है, जो पूंजीवादी सेक्टर है, इसमें जो है साहसी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप कंपटीशन करते हैं, कब आपको जो है हानि हो जाए, कब आपको लाभ हो जाए, इन सब के लिए आपको बहुत हिम्मत वाला होना चाहिए। इसलिए कहा जाता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में साहस का होना बहुत ज़रूरी है, वही साहसी है। केंद्रीय नियोजन का अभाव होता है। जब सरकार है नहीं, केंद्रीय नियोजन का अभाव तो रहेगा ही, क्योंकि भाई निजी यहाँ पे निजी स्वामित्व है। आय की असमानता तथा वर्ग संघर्ष है। आय की असमानता, देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था अगर आपके दिमाग पे आए, ये सब चीज़ें अगर आप एक बार रिवीजन कर लेते हैं, एक बार दिमाग बैठ गया आपको, बहुत अच्छे अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। पूंजीवादी आपके दिमाग में शब्द आया तो आय की असमानता तो हो ही जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका जो पार्टनर है, आपका जो दोस्त है, जो कंपनी शुरू किया है, उसका जो है साल भर में दस लाख रुपए कमाता है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी दस दस लाख रुपए ही कमा रहे हैं। आपका पंद्रह लाख भी हो सकता है या उसका पंद्रह लाख हो सकता है, आपका दो चार लाख रुपए हो सकते हैं। तो आय की असमानता तो बनी रहती है, इसमें वर्ग संघर्ष बहुत ज़्यादा होता है। इसमें जो गरीब है गरीब ही रह जाता है, ठीक है ना, उसके साथ भेदभाव बहुत ज़्यादा होता है। वैसे भी जो ज़्यादा पैसे कमाते हैं उनका ज़्यादा उस समय रुतबा होता है, जो पैसे कम कमाते हैं उनकी कोई इज्जत ही नहीं होती है। ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का हाल है। अब देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के के गुण कौन कौन से हैं। पूंजी अर्थव्यवस्था के गुण जो है, उत्पादन वृद्धि हो प्रोत्साहन किया जाता है। पूंजीवादी में उत्पादन को प्रोत्साहित किया जाता है बहुत ज़्यादा। उत्पादन की दक्ष तथा कुशल तकनीकी का प्रयोग किया जाता है। ये बिल्कुल सही बात है कि जब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की बात करेंगे, जब पैसे लगाते हैं तो उनको ये होता है कि बस बेहतर से बेहतर तकनीकी का उपयोग करो ताकि अधिक से अधिक लाभ कमाया जाए, अधिक से अधिक उत्पादन किया जाएगा तो अधिक से अधिक लाभ कमाया जाएगा, उनकी ये मोटो होता है। सीमित संसाधनों का अनुकूलतम तथा मितव्ययी प्रयोग, ठीक। फिर है आविष्कार एवं अनुसंधान, नवीन तकनीक को बढ़ावा देना, ठीक। प्राइवेट सेक्टर वाले ही तो आजकल देखिए तो बहुत सारी चीज़ों का नवीन नवीन विकास करते हैं। जैसे कि देख लीजिए कोविड, कोविड में जो कोवैक्सीन आया, ये भी एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा ही डेवलपमेंट किया गया है, उस पर भी रिसर्च किया गया है। और व्यक्तिगत लाभ के साथ सामाजिक लाभ में वृद्धि होता है, ठीक है। प्रजातांत्रिक स्वरूप को सर्वोपरि स्थान दिया गया है, ठीक है।
अब आगे देखिए, इसमें सातवां नंबर है पूंजी निर्माण को प्रोत्साहन किया जाता है। ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का थीम ही है कि अधिक से अधिक पैसे कमाना। योग्यता के अनुरूप परिश्रमिक होते हैं। जितनी जितनी आपकी योग्यता होगी आप उस लेवल पे रहेंगे। आप कम पढ़े लिखे हैं तो आप लेबर के तौर पे, अगर आप उससे ज़्यादा पढ़े हैं तो आप उसके ऊपर रहेंगे। तो योग्यता के अनुरूप पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का डिमांड होता है लेबरों में। फिर है कि अर्थव्यवस्था का स्वचालित होना, आप देख ही रहे हैं जैसा कि पीछे डिस्कशन कर चुके हैं। उत्पादन में श्रम विभाजन एवं विशिष्टीकरण का लाभ होता है। ठीक, मतलब इसमें जो है श्रम का विभाजन है। जैसा कि आपने कहा कि योग्यता के अनुरूप पारिश्रमिक होंगे, तो जैसे इसमें बांट दिया है कि आप इस इस सेक्टर में काम करेंगे, आप इस सेक्टर में काम करेंगे, आपको थोड़ा सा कम नॉलेज है कि आपको थोड़ा सा नीचे रखेंगे। अगर आपको अच्छी नॉलेज है तो आपको बहुत अच्छे पोस्ट पर रखेंगे, वो चीज़ है। लोगों के रहन सहन के वृद्धि के लिए सहायक होते हैं। आजकल प्राइवेट सेक्टर में आप देखिए, आप जाएंगे वहाँ जॉब करने, आपको खाने पीने के लिए वहाँ मुफ्त में मिलता है। ठीक, इसके बाद आपको बारह घंटे तेरह घंटे की सेवाएं देना पड़ता है। और लोचशीलता के गुण पाए जाते हैं। देखिए अब क्या है, पूंजीवादी प्रणाली के दोष क्या हैं। अर्थव्यवस्था में उतार चढ़ाव, अर्थव्यवस्था में उतार चढ़ाव एवं व्यापार चक्र की संभावना का बने रहना। इसका जो दोष है ये देखिए, दोष हम आपको ऐसे समझा देंगे। ये कह रहा है कि व्यापार चक्र मतलब उतार चढ़ाव, ये जो होता है ये चीज़, ये आपका अर्थव्यवस्था हो गया, सॉरी ये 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 चीज़, ये आपका अर्थव्यवस्था की एक मान लीजिए एक लाइन है, रेखा है। अगर आप इस रेखा के ऊपर जाते हैं तो आपकी अर्थव्यवस्था बहुत अच्छी है, लेकिन आप जैसे डाउन पे आ रहे हैं, नीचे आ रहे हैं यहाँ पे, अगर इस दौर पे पहुँच गए हैं तो आपका मंदी का क्षेत्र है ये, ठीक है ना, ये पूर्णतः मंदी का क्षेत्र है, यह आपका उच्चतम क्षेत्र है। तो वो चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहे हैं आप कि इसमें जो है पूंजीवादी जो व्यवस्था है, इसमें व्यापार चक्र कब उतार चढ़ाव लगा ही रहता है, कब नीचे चला जाए कब ऊपर चला जाए। आप सेंसेक्स देख रहे हैं, निफ्टी देखते हैं कि कब उतार आ जाता है कब चढ़ाव आ जाता है, वही चीज़ है। एका एकाधिकार की प्रवृत्ति तथा आर्थिक केंद्रीकरण तथा केंद्रीकरण तथा आर्थिक असमानता में वृद्धि होती है। जैसा कि पहले भी कह चुके हैं कि आर्थिक असमानता से बनी रहेगी, ठीक है। फिर है कि सामाजिक न्याय के विपरीत तथा क्षेत्रीय असमानता तथा असंतुलन की संभावना बनी रहती है। सामाजिक कल्याण की उपेक्षा की जाती है, ठीक है ना। मजदूर वर्ग का शोषण होता है, मजदूर वर्ग के शोषण होता है, आय की असमानता से वर्ग संघर्ष को बढ़ावा मिलता है।
फिर है कि पूंजी संसाधन तकनीकी को अपनाने से बेरोजगारी वृद्धि की प्रकृति होती है। जब पूंजीवादी संसाधन को अपनाएँगे तो बेरोजगारी वृद्धि होगा भाई। जो ये आप जैसे देख समझिए, बेरोजगारी में वृद्धि होगी, पूंजीवादी जो शासन तक अगर साधन में तकनीकी का जो है अधिक से अधिक प्रयोग किया जाएगा तो मजदूर वर्ग भाई उसमें कम आएँगे। जब अधिकतर काम मशीन ही करने लगेगी तो लोगों की आवश्यकता कम पड़ जाएगी, तो बेरोजगारी तो बढ़ेगा, वही चीज़ है इसमें। और फिर देखिए कि प्रतियोगिता पर आधारित पूंजीवादी प्रणाली में, प्रतियोगिता पर आधारित पूंजीवादी प्रणाली में अपने उत्पाद की श्रेष्ठता, अपने उत्पाद की श्रेष्ठता प्रचारित करने हेतु किए जाने वाला भारी अपव्यय होता है। देखिए ये जैसे कि प्रतियोगिता पर आधारित पूंजीवादी, अब ये चीज़ समझने की कोशिश करिएगा, आजकल जैसे आ, ये कोचिंग वगैरह चल रही हैं, सब जानते हैं कि हम अपने कोचिंग का जितना प्रचार करेंगे, जितना प्रचार करेंगे लोग उतना ही आएँगे, पढ़ेंगे, हमको उतना ही मुनाफा होगा, ठीक है ना। जाहिर सी बात है ये लोग पूंजीवादी की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ये लोग अपने प्रचार पे अधिक से अधिक रुपए खर्च करते हैं। यहाँ पेपर पंपलेट छपवाते हैं, कहीं न्यूज़पेपर में निकलवाते हैं, तो इन सब के लिए बहुत ज़्यादा भारी भरकम पैसे खर्च करने पड़ते हैं। तो ये कहीं ना कहीं ये लोग पूंजीवादी की तरफ अग्रसर है। वही चीज़ बताया रहा है कि जो प्रचारित करने वाले, जो प्रचार करना है उस पर भारी व्यय करना पड़ता है। फिर है पूंजीवादी प्रणाली का एक प्रमुख दोष पूंजीपतियों द्वारा प्राप्त अनार्जित आय, जिससे जिससे कि यह जिससे कि यह सामाजिक परजीवी जीवन व्यतीत करना पड़ता है। मतलब जो पूंजीवादी प्रणाली के एक प्रमुख दोष है, जो पूंजीपति हैं उनके पास बहुत ज़्यादा संपत्ति आ जाती है, बहुत ज़्यादा संपत्ति आ जाती है, और जो गरीब है गरीब ही रह जाते हैं। तो समाज जो परजीवी होते हैं, जो उन पर आधारित होते हैं, जो मजदूर वर्ग होते हैं, वो एक प्रकार से उनके ऊपर बोझ ही बने रहते हैं। उत्पा उत्पादकों उत्पादकों द्वारा स्वहित को ध्यान में रखकर उत्पादन तथा उपभोक्ताओं की संप्रभुता एक कोरी कल्पना है। मतलब ये कह रहा है कि उत्पादकों द्वारा स्वहित को ध्यान में रखकर उत्पादन तथा उपभोक्ता की जो संप्रभुता है, जो आंतरिक नीति और बाह्य नीति, ये केवल एक कोरी कल्पना है, ठीक है ना। अब देते हैं समाजवाद, थोड़ा जल्दी पढ़ते हैं इन सब चीज़ों को। समाजवाद पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के विपरीत समाजवाद अर्थव्यवस्था है, ठीक है। पूंजीवादी हम लोग समझ लिए अच्छे तरीके से, जस्ट इसके विपरीत है। पूंजीवादी क्या है? प्राइवेट सेक्टर की बात करता है, उसमें निजी स्वामित्व होता है, ठीक, उनका उत्तराधिकारी का अधिकार होता है। इसके जस्ट विपरीत क्या है? समाजवादी अर्थव्यवस्था है।
इसकी विशेषता क्या है? निजी संपत्ति के स्वामित्व की समाप्ति हो जाती है। जो निजी संपत्ति का स्वामित्व है इसकी बिल्कुल समाप्त कर दिया जाता है। ठीक, उत्पादन के साधनों साधनों पर समाज का स्वामित्व होता है, बिल्कुल सही। जो उत्पादन के जो साधन है इस पर समाज, समाज मतलब सरकार, सरकार का हाथ होता है। ठीक, हमने कहा पूंजीवाद में प्राइवेट होता है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, अभी हम लास्ट में इसको कोरिलेट करेंगे, आपको उसे अच्छे तरीके बताएंगे। थोड़ा सा आगे देखते हैं। सरकार की, सरकार की, ये आप थोड़ा सा देखिएगा तो सरकार की, सरकार की अर्थव्यवस्था में प्रत्यक्ष भूमिका होती है। मैं जैसा मैंने आपको कहा कि समाजवाद में सरकार की मुख्य भूमिका होती है, जबकि पूंजीवाद में निजी स्वामित्व की मुख्य भूमिका होती है। ठीक, और आर्थिक नियोजन के आधार पर साधनों का उपयोग किया जाता है। भाई जहाँ सरकार रहेगी वहाँ आर्थिक नियोजन के आधार पर साधनों का उपयोग किया जाएगा। आर्थिक समानता तथा उत्पादन का समान वितरण, सरकार है तो समान वितरण भी होगा, क्योंकि वो उसके लिए तो सब बराबर हैं। ठीक है, उसके लिए सब बराबर हैं तो एक समान जो उत्पादन के साधन हो सबका वितरण किया जाएगा। प्रतियोगिता विहीन प्रणाली होती है, तो जब ये पूंजीवाद रह ही नहीं जाएगा तो प्रतियोगिता किस बात की। व्यक्तिगत शोषण की समाप्ति हो जाती है, जिसमें शोषण होता हो रहा था वो शोषण की समाप्ति हो जाती है। अनार्जित आय, जो अनार्जित जो आय अर्जित करते थे उसका अंत हो जाता है, क्योंकि देखिए किसी की कंपनी बहुत अच्छी चली जाती है, बहुत अच्छी अगर लाभ अर्जित करने लगता है तो उनको एक सीमा से अधिक लाभ की प्राप्ति हो जाती है, तो वही है अनार्जित आय। उत्पादन तथा वितरण पर सरकार का अधिकार होता है, ये देखिए सरकार का अधिकार होता है। ठीक है, समाजवाद के गुण क्या होते हैं? समाजवाद का गुण क्या होता है, इसमें एक बहुत अच्छा टॉपिक है। देखिए उत्पादन के साधन, ये जो आप देख रहे हैं उत्पादन के साधन, उत्पादन के साधन मितव्ययता पूर्वक अधिकतम उपयोग किया जाता है। अब देखिए उत्पादन के साधन जो इसको है बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे, ये कभी कंफ्यूजन नहीं होगा इसमें। उत्पादन के साधन देखिए, हम जो साधन प्रयोग कर रहे हैं जा, जाहिर सी बात है उस पर कुछ न कुछ हमें लागत देनी पड़ेगी। तो उत्पादन के साधन यानी कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन और फैक्टर ऑफ कॉस्ट, ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ठीक है ना। अब देखते हैं, उत्पादन के कारक तथा साधन पर जो खर्च होता है उसे उत्पादन, उसे साधन या कारक लागत या खर्च कहा जाता है। ठीक ना। उत्पादन के साधन का अर्थ होता है, देखिए, उत्पादन के साधन का अर्थ होता है कि उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण साधन या संसाधन किसी एक की अनुपस्थिति में उत्पादन संभव नहीं होता, नहीं है, नहीं होता है या नहीं है, इसलिए इन्हें कारक भी कहा जाता है, इसलिए इन्हें कारक भी कहा जाता है। इनकी उपस्थिति होगी तो उत्पादन होगा। जैसे वो चीज़ क्या क्या है, आपका श्रम है, ठीक, ये श्रम, श्रम है, भूमि है, पूंजी है, साहस है, ठीक, उद्यमी है, ये चार कारक होते हैं, ये चार कारक होते हैं। अब देखिए, यहाँ से देखिएगा ये चीज़ें। हमने कहा भूमि, मैंने कहा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन के साधन, फैक्टर ऑफ कास्ट, उत्पादन की लागत ना, दो चीज़ आपको बताए हैं। अगर आपके पास भूमि है तो भूमि पे आप क्या मिलता है आपको, अगर आपके पास ज़मीन है, आपने किसी को दे दिया है किराए पर, ठीक, तो आपको किराया मिलेगा, आपकी उस भूमि को किराया देना पड़ेगा, या अगर आप दिए रहेंगे तो किराया मिलेगा, अगर आप लेंगे तो आपको किराया देना पड़ेगा, ठीक। तो अब उस भूमि पर आप क्या क्या श्रम कराएँगे, आप उस श्रम जब करवाएँगे, आप मजदूर पर मजदूर को लाएँगे श्रम करवाने के लिए, तो आपको क्या करना, क्या करना पड़ेगा, आपको वेतन देना पड़ेगा, ठीक। अब पूंजी, अगर आप पूंजी लगाएँगे, किसी उद्योग को चलाते हैं, आप उसमें निवेश करते हैं, पूंजी लगाते हैं, तो आपको क्या मिलेगा, आपको उस पूंजी पे क्या मिलेगा, ब्याज मिलेगा। और आप इन सब चीज़ों को जो खर्च कर रहे हैं, आपने भूमि पर किराया दिया, ठीक, आपने भूमि पर क्या दिया, किराया दिया, ठीक, आपने श्रम पर क्या दिया, आपने श्रम पर क्या दिया, वेतन दिया या भत्ते दिया, पूंजी पर क्या दिया, आपने ब्याज दिया। लेकिन जो आप ये सब चीज़ें खर्च कर रहे हैं तो आपको चाहिए क्या, आप किस लिए खर्चा कर रहे हो, आपको चाहिए क्या, लाभ। जो उद्यमी होता है, सॉरी, जो उद्यमी होता है उसे क्या चाहिए, उसे लाभ चाहिए, ठीक। तो ये सब चीज़ें एक दूसरे से मिली जुली हुई हैं। वही है कि किराया चुकाना, चुकाना पड़ेगा, ठीक ना। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भूमि, श्रम और पूंजी, ठीक, ये भूमि, श्रम और पूंजी, ये जो, जो चार चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें हैं, इनमें अगर किसी की अनुपस्थिति हो जाएगी, अगर कोई भी अनुपस्थित हुआ, अगर भूमि गायब हुआ, तो आपका उत्पादन कभी नहीं होगा। अगर भूमि है, अगर श्रम नहीं है तो आप उत्पादन कर ही नहीं पाएँगे। अगर श्रम है, भूमि है, अगर पूंजी नहीं है तो आप तब भी नहीं उत्पादन कर पाएँगे। अगर ये तीनों चीज़ें हैं, अगर आपके पास साहस ही नहीं है तो आप खर्च ही नहीं करेंगे ना, आप पूंजी नहीं लगाएँगे, जब है ही नहीं है तो आप कहाँ से उत्पादन कर पाएँगे, आपको लाभ भी नहीं होगा।
अब दूसरे नंबर पे है प्राकृतिक संसाधनों का पूर्ण शोषण, पूर्ण शोषण होता है, मतलब सरकार के हाथ में होता है। उपभोक्ताओं को अनेक ज़रूरत की वस्तु उपयुक्त कीमत पर उपलब्ध कराया जाता है, मतलब कम दाम पर सरकार के द्वारा उनको उपलब्ध कराया जाता है। राष्ट्रीय आय का समान वितरण होता है, व्यापार चक्र की समाप्ति हो जाती है, जबकि पूंजीवादी में व्यापार चक्र बना रहता है। आपको मैंने बताया शोषण का अंत हो जाता है, और पूंजीवादी में क्या था, शोषण हो रहा था। ठीक, लोकहित, लोकहितकारी राज्य की स्थापना, समाजवाद में लोकहितकारी समाज की स्थापना की जाती है। फिर कह रही है बेगार पड़ी श्रम शक्ति को रोजगार के लिए अवसर के सृजन का प्रयास किया जाता है। ठीक, समाज, सामाजिक सुरक्षा जैसे पेंशन, बेरोजगारी भत्ता, चिकित्सक एवं अन्य सुविधाएँ सरकार द्वारा उपलब्ध कराई जाती हैं। ठीक ना, चिकित्सा जो होती है, जो भत्ता होता है, बेरोजगारी होता है, जो पेंशन होता है, इन सब के द्वारा ये सब सामाजिक सुरक्षा को बताती हैं। तो ये सब सरकार के द्वारा सुविधा मुहैया कराई जाती है। इसमें अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था का संतुलन विकास किया जाता है। वर्गवाद और वर्ग संघर्ष, ये इम्पोर्टेंट है, थोड़ा सा देखिएगा, ये क्या नाम है इसका, ये चीज़ है वर्गवाद और वर्ग संघर्ष, इसका अंत हो जाता है। ठीक, अब समाजवाद का दोष क्या है, ये देखिएगा। इस प्रणाली में आर्थिक प्रेरणा के अभाव पाया जाता है, आर्थिक प्रेरणा का अभाव पाया जाता है, आर्थिक प्रेरणा का अभाव पाया जाता है। भाई इसमें थोड़ा सा पैसे कम कमाई होती है। ठीक, इस व्यवस्था में व्यक्ति सैद्धांतिक रूप से स्वामी तथा व्यवहारिक रूप से राज्य का दास होता है। बिल्कुल सही है, देखिए व्यवहारिक रूप से राज्य का दास होता है। आप सरकार के नियंत्रण में रहेंगे तो राज्य का दास तो बनना ही पड़ेगा आपको। होता है, उसे अपना व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता नहीं होती है, उसे उस व्यक्ति को अपना व्यवसाय चुनने का स्वतंत्रता नहीं होता है। ठीक, इसमें मूल तंत्र, ठीक, इसमें मूल तंत्र व्यवस्था की अनुपस्थिति पाई जाती है, इसमें मूल तंत्र व्यवस्था की अनुपस्थिति पाई जाती है तथा बाजार नहीं होता है। ठीक, बाजार नहीं होता है। निजी संपत्ति, निजी संपत्ति की समाप्ति तथा आर्थिक परतंत्र के कारण राष्ट्रीय आय कम होना। जाहिर सी बात है, अगर आप निजी जो निजी संपत्ति इनकी समाप्ति कर देंगे तो राष्ट्रीय आय में तो कमी हो ही जाएगा। ठीक, और आपको बहुत सारी योजनाएँ भी चलाना है, उसमें भी आपको व्यय करना है, तो वैसे भी आपका राष्ट्रीय आय कुछ ना कुछ कमी हो जाएगा। तो इस आर्थिक इस प्रणाली में उपभोक्ता, इस प्रणाली में उपभोक्ताओं के वस्तुओं का चुनाव करने की स्वतंत्रता नहीं होती है। मतलब वस्तुओं का चुनाव करने की स्वतंत्रता नहीं होती है कि किस वस्तु का उत्पादन किया जाएगा, किस वस्तु का उत्पादन हम करेंगे, किस वस्तु का उत्पादन नहीं करेंगे, इसमें कोई भी चुनाव नहीं होता। जो सरकार के द्वारा आपको बता दिया जाएगा वो चीज़ आपको करना पड़ेगा। समाजवाद में अर्थव्यवस्था पर सरकारी नियंत्रण। देखिए, समाजवाद में समाजवाद में अर्थव्यवस्था पर सरकारी नियंत्रण होता है, ठीक। समाजवादी अर्थव्यवस्था राज्य पूंजीवाद तथा प्रतिबिंब मानी जाती है। मतलब समाजवादी अर्थव्यवस्था राज्य पूंजीवाद का प्रतिबिंब मानी जाती है। देखिए, ये जो चीज़ है, हम थोड़ा सा इस चीज़ पर चर्चा पहले कर लेंगे। देखिए, पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है, पहले जब अमेरिका था, अमेरिका में निजी स्वामित्व था, इसने पूंजीवादी विचारधारा को अपनाया, लेकिन वो कुछ समय बाद देखा कि उसके यहाँ हालात खराब होती जा रही है, वर्ग संघर्ष बढ़ रहा है, लोगों की आय में असमानता बढ़ रही है, गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर होते चला जा रहा है। इस चीज़ों को देखते हुए वहाँ पे इस, इस नीति को नकार दिया गया, ठीक है ना। जब इस नीति को नकार दिया गया तो वहाँ पे विफल हो गया पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। उसके बाद सोवियत संघ रूस, लगभग उन्नीस सौ बानवे के आसपास की बात है, उसने समाजवादी अर्थव्यवस्था को अपनाया। लेकिन जब यूएसएसआर था तब सोवियत संघ रूस था, यानी कि जब वहाँ सभी देश मिले थे। आज तो वह सोवियत संघ रूस ब्रेकडाउन हो गया है, ब्रेक हो चुका है, टूट गया है, बिखर चुका है पूरी तरह से। जब वो मिला हुआ था, सबके साथ में था, तब वहाँ पे समाजवादी अर्थव्यवस्था, सॉरी समाजवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था वहाँ पे लागू थी। जैसे ही सोवियत संघ रूस टूटा, वैसे उसकी अर्थव्यवस्था जो ये समाजवादी नीति थी विफल हो गई, तो वहाँ भी ये चीज़ नहीं चल पाया। तो फिर उसके नम-, तीसरे नंबर पे आता है मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था। ना तो पूर्णतः सफल हुआ है अमेरिका में पूंजीवाद, ना तो पूर्णतः सफल हुआ है समाजवाद रूस में, सोवियत संघ रूस में, और तीसरे नंबर पे आता है मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था, जो कि ये पूर्णतः सफल होगा। तो हम इस चीज़ को कह सकते हैं, पहले मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था पढ़ ले तब बताते हैं इसके बारे में। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में देश के वृद्धि तथा विकास में निजी क्षेत्र तथा सार्वजनिक क्षेत्र दोनों की भागीदारी होती है। आप इस चीज़ को देखिएगा कि दोनों चीज़ की भागीदारी होती है, ठीक है, दोनों चीज़ की भागीदारी होती है। इसकी विशेषताएँ क्या हैं? निजी क्षेत्र सार्वजनिक क्षेत्र एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। आपने निजी क्षेत्र यानी कि पूंजीवादी देख चुके हैं, सार्वजनिक क्षेत्र अर्थात समाजवाद देख चुके हैं जिसमें सरकार काम कर रही थी। देखिए, दोनों ही क्षेत्र कम से कम लागत पर वस्तुओं का उत्पादन कर राष्ट्रीय आय में वृद्धि करते हैं। ठीक, जहाँ पूंजीवाद रहेगा राष्ट्रीय आय वृद्धि होगी, जहाँ समाजवाद रहेगा वहाँ सामाजिक कल्याण होगा, वह संघर्ष नहीं होगा। तो दोनों अगर एक साथ मिलेंगे तो अपने अपने एरिया में तो विकास करेंगे ना, तो राष्ट्रीय में वृद्धि होगी। वही बात किया जा रहा है। मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था एक अनुशासनबद्ध अर्थव्यवस्था है। इसमें पूर्व नियोजित व्यवस्था के अनुसार ही नियंत्रण लगाए जाते हैं, पहले से बताकर नियंत्रण लगाया जाता है। मतलब आपको कैसे करना है कैसे नहीं करना है इसे पहले से बता दिया जाता है। मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था में समाजवाद और पूंजीवाद के गुण पाए जाते हैं। इसके गुण देखिए, मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था, मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था ये चीज़ देखिए, मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था में पूंजीवाद के गुण, सभी गुण, थोड़ा सा देखिएगा, मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था में पूंजीवाद के सभी गुण पाए जाते हैं, लेकिन इन सभी दोषों को दूर कर लिया जाता है। जो पूंजीवाद के जो दोष थे उनको पूर्णतः दूर कर दिया जाता है, उसके बाद इसके सारे गुण को अपनाया जाता है। ठीक वैसे ही मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था में समाजवाद के सभी गुण, सभी लाभ, सभी लाभ को प्राप्त कर लिया जाता है और इनके सभी दोषों को दूर कर दिया जाता है। ठीक है, मतलब ये कह सकते हैं जो मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था है ये पूंजीवाद के सभी दोषों को दूर कर देता है, उसके गुणों को ले लेता है, मतलब अच्छाई ले लेता है, बुराई को त्याग देता है। वैसे समाजवाद की अच्छाई को ले लेता है और उसकी बुराइयों को दूर कर देता है। ये मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था का विशेषता है। अब इसके दोष क्या है? मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था में व्यवहार में निजी तथा सार्वजनिक क्षेत्र में प्रायः प्रतियोगिता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिससे कि एक क्षेत्र दूसरे क्षेत्र के कार्य संचालन में बाधक बन जाते हैं। ये बात सही है। अगर आप मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था को देखते हैं तो उसमें आप निजी क्षेत्र पाया जाएगा और सार्वजनिक क्षेत्र पाया जाएगा। कहीं न कहीं जो निजी क्षेत्र वाला रहेगा और सार्वजनिक क्षेत्र वाले से प्रतियोगिता कर ही लेगा, तो थोड़ी थोड़ी उनके संचालन में बाधा उत्पन्न हो ही जाता है। आज भी देखिए ये चीज़ कल्चर में चल रहा है भारत में।
निजी तथा सार्वजनिक क्षेत्र के बीच संसाधन का आवंटन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। ये तो बिल्कुल सही है। कभी कभी ये समस्या उत्पन्न हो जाती है कौन से निजी निजी क्षेत्र को दिया जाए, क्या सार्वजनिक क्षेत्र को दिया जाए। दोनों क्षेत्रों में अच्छा तालमेल न होने से साधनों की खींचातानी के फलस्वरूप राष्ट्रीय आय के लक्ष्य प्राप्त प्रायः लक्ष्य प्रायः नियोजन तक ही रह जाता है। उत्पादन में कमी के कारण देश की मुद्रास्फीति का सामना करना पड़ता है। इन्हीं दोनों की रीजन की वजह से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा थोड़ा सा। इन्हीं दोनों की वजह से मुद्रास्फीति का सामना करना पड़ता है। भाई जब इनमें देखिए पूंजीवादी था तो उत्पादन को प्रोत्साहित करता था, ठीक, लेकिन वर्ग संघर्ष नहीं था, मजदूर बहुत संतुष्ट था और समाजवाद में असंतुष्ट था पूंजीवाद में। लेकिन समाजवाद में देखा जाए तो यहाँ पे वर्ग संघर्ष नहीं है, वर्ग संघर्ष संतुलन में है और जो श्रम है वो भी संतुष्ट है, लेकिन यहाँ पूंजी की कमी है। अगर दोनों एक साथ मिल जाते हैं पूंजीवाद और श्रम तो अच्छी उत्पादन होगी, लेकिन यहाँ अच्छा तेलमेल तालमेल ना बैठने की वजह से उत्पादन हो नहीं पाता अच्छे से। उत्पादन नहीं हो जाएगा तो लोग परेशान हो जाएँगे, उनको अपने आवश्यकता अनुसार वस्तुओं का उत्पादन वस्तु मिल नहीं पाएँगी, डिमांड ज़्यादा होने लगेगा, वस्तुएँ मिलेंगी नहीं तो मुद्रास्फीति का सामना तो करना पड़ेगा। देखिए लास्ट में देखते हैं, ये है लास्ट टॉपिक हमारा, पूंजीवाद का, समाजवाद का, मिश्रितवाद का। शॉर्टकट में सभी चीज़ें। फर्स्ट में क्या आता है? पूंजीवाद आता है। पूंजीवाद में क्या पाया जाता है? निजी क्षेत्र। लाभ की कामना स्वयं होती है, जो लाभ कमाएगा उसे स्वयं लेगा। इसमें शोषण होता है किसका? मजदूर वर्ग का, वर्ग संघर्ष होता है। इसमें नियोजन का अभाव पाया जाता है पूंजीवाद में, ठीक। अब देखिए जैसा कि इसमें आपको देख रहे हैं कि ये क्या लिखा है, गुणों को ग्रहण करता है। कौन करता है? ये एरो लगा है, देखिए एरो लगा है, मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था। जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के सभी गुण हैं उनके गुणों को अर्जित करता है कौन? मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था। ठीक उसी प्रकार समाजवादी अर्थव्यवस्था में देखिए सार्वजनिक क्षेत्र है, ठीक, सार्वजनिक क्षेत्र है और कल्याण, यहाँ पे कल्याण की बात की जाती है, सामाजिक कल्याण की बात की जाती है। सामाजिक कल्याण मतलब सभी के कल्याण की बात की जाती है। यहाँ पे राष्ट्रीय आय निम्न होता है, इसमें व्यापार चक्र, व्यापार चक्र का अंत हो जाता है। जब व्यापार चक्र का अंत हो जाएगा, ये सभी चीज़ें हो जाती हैं, ये सभी चीज़ें पाई जाती हैं, सॉरी ये सभी चीज़ें पाई जाती हैं। और एक चीज़ देखिए, राष्ट्रीय आय इसमें समाजवाद में कम हो रहा है, जबकि राष्ट्रीय आय पूंजीवाद में क्या होता है, अधिक पाया जाता है। राष्ट्रीय आय जो है पूंजीवाद में क्या पाया जाता है, अधिक पाया जाता है, और समाजवाद में क्या होता है, कम पाया जाता है।
बहुत बड़ा अंतर है, थोड़ा देखिएगा इस चीज़ को। अब देखिए, पूंजीवाद के सभी गुण मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था ले रहा है और समाजवाद के भी सभी गुण मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था ले रहा है, लेकिन सभी के जो दोष हैं, दोषों को दूर करने के बाद ले रहा है। यही हमारा क्या है, मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था है। दोस्तों, ये टॉपिक आपको कैसा लगा? अगर इसमें कोई कन्फ्यूज़न होती है तो आप बताइएगा, तो पूंजीवाद को अलग से वीडियो बनाएंगे, समाजवाद का अलग से वीडियो बनाएंगे और मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था का अलग से वीडियो बनाएंगे। उसके बाद अच्छे तरीके से समझाएंगे आपको। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर कमेंट कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में, और लाइक एंड सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.